बात करेंगे एसबीआई की, 539 पे कामकाज कर रहा है। दिन की शुरुआत इसने 545 से किया था और दिन का खात्मा इसका हुआ है 539, सिर्फ 6 पॉइंट नीचे गिर के। इसका एक बहुत कारण, बड़ा कारण है, हमने पहले भी बहुत सारे वीडियोस में कहा है कि आज के दिन में बैंक निफ्टी निफ्टी ने बहुत ख़राब परफॉर्म किया। ख़राब का यहाँ पर अर्थ है कि बहुत ज़्यादा कंसोलिडेट किया, बिल्कुल सस्टेन, बिल्कुल प्लेन मार्केट रहा, ब्लैंड मार्केट रहा। उसका असर बहुत सारे शेयर्स पे पड़ा है। इसलिए अगर आप कल अगर इसमें निवेश करना चाहते हैं इंट्राडे के नज़रिए से, तो देखिए फिलहाल इसका जो 540 का जो एक रेंज बना हुआ है ये काफ़ी स्ट्रांग है और इसका जो रेजिस्टेंस लेवल है तो ये 540 का ये रेजिस्टेंस लेवल ये फॉलो कर रहा है अभी। अब 540 को अगर एक बार यहाँ से ब्रेकआउट अगर कल मिल जाता है तो इसका अगला पड़ाव होगा 550 का, और 550 क्रॉस करने के लिए इसको ज़्यादा वक्त लगेगा नहीं, और 550 एक बार अगर क्रॉस हो गया तो आसानी से ये 570 तक पहुंच सकता है कल के दिन ही। तो कल का आपका टारगेट होना चाहिए 50 से लेके 70, 550 से लेके 570 तक का आपका कल का टारगेट होना चाहिए।